No internet connection problem in CapCut application. दोस्तों, यदि आप सभी का भी capcut एप्लीकेशन में कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाती है, आप सभी लोग देख ही सकते हैं नीचे की तरफ आपको यहाँ पे लिखा आ जाता है दोस्तों, यहाँ पे no internet connection problem in CapCut application. इस प्रॉब्लम को कैसे solve करें? आपके पास कोई भी डिवाइस हो, चाहे रेडमी, वीवो, सैमसंग, रेडमी, कोई भी डिवाइस यूज़ करते हो और आपको ये प्रॉब्लम आ जाती है capcut एप्लीकेशन के अंदर, आप जैसे यहाँ पे इफेक्ट या फिर फिल्टर कोई ऐड करने जाते हो, यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ जाता है, लिखा जाता है no internet connection connect to it the internet try again. ये प्रॉब्लम आ जाती है तो इसको कैसे solve करें? आपके डिवाइस में या आपके मोबाइल पे ये प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। चलिए दोस्तों, इस प्रॉब्लम को कैसे solve करना है, कैसे फिक्स आउट करना है, इसका सही तरीका क्या होता है वीडियो में जानते हैं। सबसे पहले मैं आपको वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूँ, यदि आप सभी लोग भी capcut एप्लीकेशन का यूज़ करते हो, वीडियो को गाइस लाइक कर देना ताकि मुझे पता चले ताकि आप यहाँ पे capcut एप्लीकेशन का यूज़ करते हो, और चैनल को भी SUBSCRIBE कर देना। चलेगा इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले आप सभी को क्या करना होगा, आपके पास कोई भी डिवाइस हो, चाहे आपके पास रेडमी, वीवो, ओप्पो, सैमसंग, कोई भी कंपनी का यूज़ करते हो तो आपको सिंपली से ओपन करना है अपनी मोबाइल की सेटिंग्स को। अब दोस्तों, आप सभी को मोबाइल की सेटिंग्स ओपन करने के बाद जस्ट आप सभी के सामने कुछ इस तरीके से आपकी मोबाइल की सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको ध्यान से देख लेना, आपको यहाँ पे चले जाना है ऐप्स के ऑप्शन पे। अब ऐप्स के ऑप्शन पे जाने के बाद में कुछ इस तरीके से ऐप्स ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा, बहुत सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, जस्ट आपको यहाँ पे capcut एप्लीकेशन को सर्च करना है, ऊपर के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है capcut. ठीक है, यहाँ पे मैंने capcut को सर्च किया है, देखिए यहाँ पे यहाँ पे मैंने सर्च किया है capcut. ठीक है, आप यहाँ पे आपको सर्च करना है capcut एप्लीकेशन, तो आपकी यहाँ पे जो है capcut एप्लीकेशन जो है यहाँ पे आ जाएगी। ठीक है, आप जस्ट यहाँ पे इसको सर्च कर लो capcut एप्लीकेशन को, तो आप सभी लोग देख सकते हैं capcut एप्लीकेशन यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से दोस्तों आप सभी की capcut एप्लीकेशन ऐप इन्फो पे ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पे ध्यान से देख लीजिए, आप थोड़ा भी यहाँ पे सेटिंग को मिस करोगे तो आप फिर आपका ये प्रॉब्लम कभी भी solve नहीं हो जाएगा। आप यहाँ पे वीडियो को ध्यान से देखना, वीडियो को स्किप मत करना। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाए मोबाइल डाटा ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जस्ट आप सभी को नीचे आके ऑप्शन देखने को मिलेगा बैकग्राउंड डाटा का, इसको आपको टर्न ऑफ करना है थोड़ी देर के लिए। ठीक है, इसलिए मैं कहता हूँ वीडियो को स्किप ना करो, इसको थोड़ी देर के लिए ऑफ करना है और आपको यहाँ पे एक प्रोसेस करना होगा। जस्ट आप सभी लोग जाइए यहाँ पे प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन कीजिए अपनी यहाँ पे प्ले स्टोर एप्लीकेशन को। अब यहाँ पे ओपन नहीं करता अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन को। आप प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों, आप प्ले स्टोर में जाने के बाद तो सभी को आप यहाँ पे सर्च करना होगा। ये एप्लीकेशन मैं आपको बता दूंगा, आपको ये प्ले स्टोर में मिल जाएगी। ये एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे नेम देख लीजिए, इसको आप सर्च करना है अपने प्ले स्टोर में, इसको यहाँ पे डाउनलोड करना है अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन से और इसको ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद जस्ट आप सभी को इसको यहाँ पे यूके या फिर गाइस यूएसए सर्वर के साथ इसको कनेक्ट कर लेना है। इसके ऊपर आप जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, ओपन करने के बाद बहुत सारे वहाँ पे कुछ इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे कुछ कंट्रीज आ जाएंगे, वहाँ पे आप सभी को यूके कंट्री को सेलेक्ट करना है और वहाँ से आपको कनेक्ट कर लेना है। ठीक है, कोई अदर बाहर कंट्री को आपको वहाँ पे सेलेक्ट करके वहाँ से कनेक्ट कर लो। उसके बाद आप सभी को जस्ट कनेक्ट करने के बाद बैक आ जाना चाहिए।
अब बैक आ जाने के बाद में आप सभी को यहाँ पे सेटिंग एक और करनी बाकी रहेगी, आपको capcut एप्लीकेशन को लॉन्ग प्रेस कर देना है। capcut एप्लीकेशन लॉन्ग प्रेस करने के बाद इसकी ऐप इन्फो पे चले जाइए वापस से, और यहाँ पे आप सभी को जस्ट क्या करना होगा, आप सभी को यहाँ पे देख लीजिए कुछ इस तरीके से capcut की एक और सेटिंग्स ओपन हो जाएगी जिसे मैंने आपको पहले बताया था। अब जस्ट यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मोबाइल डेटा का, ठीक है, मोबाइल डेटा वाईफाई, इस वाले ऑप्शन पे आप सभी को क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप सभी को क्लिक करने के बाद मैंने आपको एक ऑप्शन बताया था बैकग्राउंड डाटा का, इसको टर्न ऑफ करने के लिए, इसको सुबह आपको यहाँ पे देखिए आपको दोबारा से इसको टर्न ऑन कर लेना है, ठीक है। टर्न ऑन करने के बाद एक बार से अनरिस्ट्रिक्टेड डाटा यूज़ का ऑप्शन मिलेगा, इसको टर्न ऑन करो, वैसे ही टर्न ऑफ करो। फिर यहाँ पे कुछ भी छेड़ मत करना कोई सेटिंग्स को, ठीक है। जस्ट यहाँ पे बैक के ऑप्शन पे क्लिक करो आप। अब बैक के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप सभी को जस्ट यहाँ पे क्या करना होगा, आप सभी को यहाँ पे अपनी जो है स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जस्ट आप सभी को यहाँ पे क्या करना होगा, अपने capcut एप्लीकेशन को क्लियर कैच कर लेना होगा, ठीक है। क्लियर डेटा नहीं, क्लियर कैच करना होगा आप सभी को। तो फिर यहाँ पे मैं कर लेता हूँ दोस्तों क्लियर कैच, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्लियर कैच किया है, आपको भी सेम कुछ इस तरीके से क्लियर कैच कर लेना है। देखिए यहाँ पे क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आपकी जो एप्लीकेशन है capcut वाली, ये जो है क्लियर कैच हो जाएगी। आपको इसको यहाँ पे बैक के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसको जो है यहाँ से रिसेंट से भी इसको हटा देना है, ठीक है। यहाँ से मैं हटा देता हूँ रिसेंट से भी। तो चलिए इसको मैंने यहाँ पे हटा दिया। तो उसके बाद आप सभी को क्या करना होगा, जस्ट आप सभी को अपनी जो capcut एप्लीकेशन है आप इसको यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप सभी की capcut एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी और यहाँ पे मैं वीडियो को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे आप प्रूफ के साथ देख लेना, मेरी जो capcut में no internet connection वाली प्रॉब्लम आ रही थी अब ये फिक्स आउट हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ इफेक्ट के ऑप्शन पे, वीडियो इफेक्ट के ऑप्शन पे, तो देखिए यहाँ पे मेरा कुछ इस तरीके से यहाँ पे आ चुका है। आप प्रूफ के साथ देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे मेरा जो capcut एप्लीकेशन में फिल्टर नहीं आ रहा था, इफेक्ट नहीं आ रहा था, no internet connection problem solve हो चुकी है। आप सभी लोग आपके सामने ही दोस्तों ये देख सकते हैं, यहाँ पे मैं कोई भी यहाँ पे फिल्टर को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ, यूज़ कर सकता हूँ अपनी capcut एप्लीकेशन के साथ। दोस्तों आप सभी लोग देख ही सकते हैं यहाँ पे कोई भी यहाँ पे मैं फ़िल्टर को जस्ट लाइक यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी लोग कुछ इस तरीके से आप सभी की capcut एप्लीकेशन की जो प्रॉब्लम है, no internet connection वाली प्रॉब्लम यहाँ पे solve हो जाएगी, ठीक है। आप सभी लोग देख सकते हैं, एक बार फिर से मैं आप सभी को दिखा देता हूँ, यहाँ पे फिल्टर को ओपन करके देख सकते हैं, मेरा सब कुछ फिल्टर विल्टर सब कुछ आ चुका है और no internet connection वाली प्रॉब्लम solve हो चुकी है। सभी बताए गए स्टेप्स को फॉलो कीजिए, आपकी भी प्रॉब्लम solve हो जाएगी capcut no internet connection वाली प्रॉब्लम। आई होप ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं की तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना। चले मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप यहाँ पे इसका यूज़ कीजिए, आपका यहाँ हंड्रेड परसेंट फिक्स आउट हो जाए।